हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, आज है 9 दिसंबर और SSC GD 9 December 2nd Shift का एग्जाम भी खत्म हो गया है। और साथ में दोस्तों देखिए 9 दिसंबर 2nd Shift में जो आज आपके रियल क्वेश्चन पूछे गए थे ना, वही क्वेश्चन करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन पेपर आपके स्क्रीन पे आ गया है। सेकंड शिफ्ट के रियल क्वेश्चन है जो कि आज पूछे गए थे सेकंड शिफ्ट में। एक क्वेश्चन था, जो टिस्को है ना, इसकी स्थापना कब हुई थी? टिस्को कंपनी की स्थापना 25 अगस्त 1907 में जमशेदपुर में हुई थी। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 25 अगस्त 1907। और आपसे पूछे कहाँ पे, तो आप कहोगे जमशेदपुर में। एक क्वेश्चन आया था करंट अफेयर से, निर्मला सीतारमन जी ने कौन सा बजट पेश किया था? 2021 में पूछा था। तो देखिए इन्होंने अभी तक तीन बजट पेश किए हैं। पहला बजट इन्होंने पेश किया था 2019 में, दूसरा बजट इन्होंने पेश किया था 2020 में, और जो हाल ही में तीसरा बजट इन्होंने पेश किया ना 2021 में, ये आज वाले शिफ्ट में पूछा गया था कि इन्होंने जो तीसरा बजट पेश किया वो कौन से नंबर का बजट था, तो वो इनका तीसरा बजट था। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था 2020 के खेलो इंडिया यूथ गेम में सबसे ज़्यादा मेडल किस राज्य ने जीता था? तो यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, इसको सही कर लेना, यहाँ पे मेडल होगा। तो देखिए 2020 के खेलो इंडिया यूथ गेम में सबसे ज़्यादा जो, अ, मेडल है ना, ये दोस्तों महाराष्ट्र ने जो है वो जीता था। 78 स्वर्ण पदक थे, 77 रजत पदक और 101 कांस्य पदक। एक क्वेश्चन आया था, नोवाक जोकोविच किस देश के हैं? नोवाक जोकोविच जो कि एक प्रसिद्ध टेनिस के प्लेयर हैं, ये दोस्तों सर्बिया के हैं, सर्बिया देश के। एक क्वेश्चन आया था, ताक झांक करना किस धारा के तहत अपराध माना गया है? ताक झांक करना ये धारा तीन सौ चौपन ए के तहत जो है ना वो दोस्तों अपराध माना गया है। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ये नहीं था, अगर अकबर के समकालीन दरबारी कवि पूछता ना तब आपका आंसर होता तुलसीदास, सूरदास और मीरा, ये तीनों आपका करेक्ट होता। पर आज जो सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन आया था वो ये था कि अकबर के नौ रत्नों में से कौन सा जो है ना वो दरबारी कवि था। तो इसका आंसर सुन लीजिए, अब्दुल रहीम खाने खाना। ये दोस्तों अकबर के नौ रत्नों में उसका दरबारी कवि भी था। ये क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। और अगर आपसे पूछे अकबर के समकालीन दरबारी कवि कौन थे, तब आपका आंसर हो जाएगा तुलसीदास, सूरदास और मीरा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था, विश्व शौचालय दिवस 2020 का थीम क्या रखा गया? 2020 के लिए इस दिवस की थीम है सतत स्वच्छता और जलवायु परिवर्तन। ये जो है ना विश्व शौचालय दिवस 2020 का थीम था, सतत स्वच्छता और जलवायु परिवर्तन। विश्व शौचालय दिवस की बात करते हैं तो ये आपका 19 नवंबर को मनाया जाता है। एक क्वेश्चन आया था, अनिश्चित शब्द का पर्यायवाची बताइए।
अनिश्चित शब्द का पर्यायवाची पूछा था, पूछा था आपसे, तो ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, ये सभी क्या हैं, अनिश्चित शब्द के पर्यायवाची हैं। इनमें से आज आपके ऑप्शन में जो भी आया था ना, वो आपको करेक्ट करना था, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, राजस्थान राज्य में जो स्थित करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर है ना, वो किसके लिए विख्यात माना गया है? राजस्थान राज्य में स्थित करणी माता का जो मंदिर है वो दोस्तों विख्यात है सफेद चूहों के लिए। तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर था वो हो जाएगा सफेद चूहे। एक क्वेश्चन आया था, विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन वो किसने किया था? देखिए, विकास के सिद्धांत का जो प्रतिपादन है ये चार्ल्स डार्विन ने किया था। तो यहाँ पे चार्ल्स डार्विन आपका करेक्ट हो जाता। एक और अकबर से क्वेश्चन आया था कि अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? ये क्वेश्चन एग्जैक्ट आपसे पूछा गया था। तो मैं आपको बता दूं, जो रोल फिंच है ना, ये दोस्तों 1588 ईस्वी में बादशाह अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति था। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर रोल्फ फिंच हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था हिंदी से संबंधित कि मुँह बनाना मुहावरे का अर्थ बताइए। इसका अर्थ होता है चेहरे पर अप्रसन्नता या असंतोष तथा घृणा का भाव प्रकट होना। ये दोनों ही करेक्ट आंसर हैं। इन दोनों में से जो भी ऑप्शन में था वो आपको करेक्ट करना था। एक क्वेश्चन और कैंडिडेट ने बताया था कि पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में अकबर के सेनापति मान सिंह ने किस जनजाति के साथ युद्ध किया था? देखिए, जिन भी दोस्तों का सेकंड शिफ्ट में आज एग्जाम हुआ है और ये क्वेश्चन अगर ऐसे पूछा गया है, एग्जैक्ट क्वेश्चन अगर आपको याद है ये, तो आप कमेंट जरूर कीजिए, ठीक है। एक आया था अनिवार्य शब्द का शुद्ध वर्तनी पूछा गया था, अनिवार्य शब्द का शुद्ध वर्तनी। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अनिवार्य जो शब्द मैंने लिखा है वो बिल्कुल शुद्ध रूप में ही लिखा हुआ है। एक क्वेश्चन था कुत्ते का पर्यायवाची बताओ। तो देखिए, श्रावण कुकर सुनक सरमेव, ये क्या है, कुत्ते शब्द के पर्यायवाची हैं। एक क्वेश्चन आया था सीबीआई से मामलों की जांच के लिए सामान्य सहमति वापस लेने वाला जो पांचवां राज्य है ना, वो कौन सा बन गया है? सीबीआई से मामलों की जांच के लिए सामान्य सहमति वापस लेने वाला पांचवां राज्य ये केरल राज्य बना है। एक आया था इंटरनेशनल चिल्ड्रन पीस प्राइज 2020, ये किसे मिला है? इंटरनेशनल चिल्ड्रन पीस प्राइज 2020 में ये सादत रहमान को मिला है, ये बांग्लादेश का है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और ये भी आप पढ़ लेना क्योंकि यहाँ से भी आने वाले दिनों में क्वेश्चन आ सकता है। एक क्वेश्चन आया था हिंदी का कि आदान का विलोम बताओ। आदान का विलोम होता है प्रदान। एक क्वेश्चन था जो मुर्गा है ना, इसका पर्यायवाची शब्द क्या होगा? मुर्गा का पर्यायवाची शब्द आपसे पूछा है, तो तमचुक, अरुण शिखा, ताम्रचूड़, कुकुट आदि, ये क्या है? मुर्गा के पर्यायवाची हैं। एक क्वेश्चन था, तमांग मठ कहां पर है? तमांग मठ जो है ना, ये अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे बड़ा मठ है। ये अरुणाचल प्रदेश में है और ये भारत का सबसे बड़ा मठ है। एक क्वेश्चन था आधुनिकीकरण का शुद्ध वर्तनी, तो यहाँ पे जो आधुनिकीकरण लिखा हुआ है ये बिल्कुल शुद्ध रूप में ही लिखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आया था जो गंगा से उत्पन्न है, पूरे वाक्य के लिए एक शब्द क्या होगा? गंगा से उत्पन्न है पूरे वाक्य के लिए एक शब्द होगा गांगेय। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन था मुंह लगाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? मुंह लगाना मुहावरे का सही अर्थ होगा बहुत अधिक स्वतंत्रता देना, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक आया था उमंगोट असम का क्या है? उमंगोट असम का एक नदी है। ठीक है दोस्तों, एक था राज्यसभा का उपाध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा का उपाध्यक्ष तो ये हैं हरिवंश नारायण जी, और अध्यक्ष होते हैं जिन्हें हम सभापति भी बोलते हैं राज्यसभा का, वो होते हैं उपराष्ट्रपति। कौन है? श्री वेंकैया नायडू हैं वर्तमान में। तो देखिए सभी रियल क्वेश्चन थे सेकंड शिफ्ट के जो हमने आपको करवाए हैं। अगर आपको और रियल क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट के याद हैं तो कमेंट करना। पीडीएफ फाइल के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और साथ में वीडियो को लाइक शेयर कर देना और आने वाले शिफ्ट का एनालिसिस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।